गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आशा करती हूँ आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे। जैसा कि हम चैप्टर थर्टीन पढ़ रहे थे बच्चों, The skin, तो चलिए इस चैप्टर को आज हम आगे स्टडी करते हैं। हमको पढ़ना है थॉर्नी स्किन, ठीक है। थॉर्नी that means होता है बच्चों कांटेदार, ठीक है, मतलब कांटेदार वाली त्वचा। In the picture given you can see a porcupines. तो देखिए यहाँ पर आप एक पिक्चर देख रहे हैं, ठीक है। इस एनिमल्स को पॉर्क्यूपाइंस that means साही कहा जाता है, ठीक है। It has a thick covering of spine which stand erect when it sense danger. देखिए ये जो एनिमल्स है इसकी जो त्वचा होती है हार्ड थिक कवरिंग, एक मोटा आवरण होता है, और प्लस इसकी त्वचा जो होती है बच्चों वो थॉर्नी होती है, that means कांटेदार होती है। और जब भी यह डेंजर मतलब खतरा महसूस करता है, ठीक है, तो यह जो इसके थॉर्न होते हैं, कांटे होते हैं, ये अपने कांटे को क्या कर लेता है, स्टैंड that means खड़ा कर लेता है, है ना। How are the spines on a porcupine's body useful to it, find out. देखिए जो ये पॉर्क्यूपाइंस that means Sahi animals होता है, मतलब उसका बॉडी उसके लिए कैसे यूजफुल है, तो देखिए इसकी बॉडी कांटेदार होने के कारण, ठीक है, थॉर्नी स्किन होने के कारण, मतलब यह अपने इनेमी शत्रुओं से अपने आप को मतलब अच्छे से प्रोटेक्ट करता है। इस कारण यह मतलब इसकी जो स्किन होती है थॉर्नी स्किन, इसके लिए यूजफुल है। क्लियर। अब है फॉलिंग स्किन। फॉलिंग मतलब गिरने वाले, है ना। You must have seen feathers falling off from the birds. If you want you can collect the different features of the birds. देखिए आप लोगों ने बर्ड्स that means पक्षी, फीदर मीन्स पंख, जो पक्षी होते हैं, बर्ड्स होते हैं, उनके पंखों को आप लोगों ने गिरते देखा होगा। तो आप लोग क्या कर सकते हैं, if you want, अगर आप लोग चाहते हैं, ठीक है, तो आप लोग अलग अलग बर्ड्स के, अलग अलग पक्षियों के जो फीदर्स होती हैं, पंख पंख होते हैं, उनको आप लोग क्या कर सकते हैं, कलेक्ट कर सकते हैं। Clear. Have you ever seen a snake skins? Is there any other animals who shed its skin? देखिए आ, जो स्नेक होता है, सांप होता है, वह अपनी त्वचा मतलब केंचुली छोड़ता है, ठीक है। तो आप लोगों को क्या आ, क्या करना है, और कुछ अन्य एनिमल्स होती हैं, ठीक है, उसके बारे में आप लोगों को फाइंड फाइंड आउट करना है, पता करना है कि और कौन कौन से एनिमल्स होते हैं जो अपनी केचुली छोड़ते हैं, और यहाँ उन एनिमल्स के नेम को आप क्या कर सकते हैं, मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। फिर है स्किन ऑफ एनिमल्स मतलब जानवरों की त्वचा।
Some animals are killed for their hide or outer skin to make shoes, purse, jackets, etc. After the death of these animals, their hide are useful. Used. देखिए हाइड मीन्स होता है पशुओं की खाल, किल्ड मीन्स मारना, शूज मतलब जूते, पर्स मतलब पर्स, जैकेट मतलब जैकेट, ठीक है। तो सम एनिमल्स, कुछ एनिमल्स को क्या किया जाता है, मार कर उनके खाल से, देखिए उनकी खाल, उनकी त्वचा से शूज़ बनाए जाते हैं, पर्स बनाए जाते हैं, जैकेट्स और भी कई सारी चीज़ें बनाई जाती हैं। After the death of these animals their hide are used. जानवरों को मारने के बाद जो उनकी खाल होती है, हाइड होती है, वह क्या होती है, बहुत ही यूज्ड, यूजफुल मतलब उपयोगी होती है। Find out the names of animals skin for their skin. देखिए आपको अन्य और एनिमल्स के नेम फाइंड आउट मतलब पता करना है कि उनकी स्किन कैसे क्या-क्या उपयोगी होती है और क्या-क्या बनाए जाते हैं, ठीक है। There must be people making leather goods in your village oblique town. Find out what things they make. तो देखिए आप लोगों ने गांव शहरों में देखा होगा कि जो, उम, आ, जो, आ, एनिमल्स के स्किन से है ना लेदर की चीज़ें बनाते हैं, मतलब जो चमड़े की चीज़ें बनाते हैं, ठीक है। तो वहाँ के लोग उनके हाइट से, खाल से और क्या-क्या चीज़ें बनाते हैं, ये आप लोगों को क्या करना है, फाइंड आउट करना है, ठीक है। अब है hunting of animals. Hunting means होता है शिकार करना, तो जानवरों का शिकार। Many animals like snakes, peacocks, cats, rhino are killed for their skin despite a ban on their killing. देखिए डिस्पाइट मीन्स के बावजूद, बैन मीन्स प्रतिबंध, किलिंग मीन्स मारना। स्नेक मीन्स सांप, पीकॉक मीन्स मोर, कैट मीन्स बिल्ली, राइनो मीन्स राइनो। तो देखिए इन सब जानवरों पर मतलब प्रतिबंध लगा है, है ना, रोक लगने के, प्रतिबंध लगने के बावजूद भी इनको मार कर इनकी त्वचा से कई सारी चीज़ें क्या की जाती हैं, बनाई जाती हैं। Their skin is used for making different items, और इनकी त्वचा से विभिन्न प्रकार के आइटम्स मतलब चीज़ें बनाए जाते हैं। Think if the use of a thing made of leather is stopped, then do you think the killing of animals will be lessened. तो देखिए हम लोग भी प्रायः क्या करते हैं बच्चों, लेदर की जो चीज़ें होती हैं उसका यूज़ करते हैं, ठीक है। तो क्या हम अगर इन चीज़ों पर मतलब उनका यूज़ करना कम कर दें, उनका उपयोग करना बंद कर दें या कम कर दें, तो क्या जानवरों का मारना कम हो सकता है? Which other methods are there which can stop, या इसको रोकने के लिए कोई अन्य तरीका है जो, अ, मतलब हम लोग कर सकते हैं, ठीक है, ये बोला जा रहा है। Animals that blend with the colours of nature. देखिए ब्लेंड मीन्स मिश्रित, एनिमल मीन्स जानवर, कलर मीन्स रंग, नेचर मीन्स प्रकृति। तो कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं बच्चों जो, अ, नेचर मतलब प्रकृति के साथ क्या हो जाते हैं, मिश्रित हो जाते हैं, मतलब उनके रंग में रंग जाते हैं।
The skin of some creatures match their surroundings. Look for such animals that are not easily seen. देखिए तो कुछ क्रीचर्स, कुछ जीव जंतु ऐसे होती हैं जो अपने चारों ओर के वातावरण में मिल जाते हैं, उनके रंग में मिल जाते हैं, जिसको हम आसानी से क्या कर सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, ठीक है। तो दिया है यहाँ नीचे कुछ पिक्चर दिए हैं, दिए गए हैं। एक कैटरपिलर ऑन ए लीफ, ये कैटरपिलर नाम का क्रीचर्स है जो देखिए लीफ मतलब लीफ के रंग में रंग गया है, और प्लस ये हिडन फ्रॉग, ये फ्रॉग तो बिल्कुल भी नहीं दिख रहा है, है ना। देखिए ये यहाँ पर ये फ्रॉग है जो मतलब इसमें पूरा मतलब अपने आप को ब्लेंड कर लिया है, ठीक है, जिसके कारण हम इनको क्या कर सकते हैं, आसानी से नहीं देख सकते हैं, ठीक है। How is it useful for the animals, ये इनके लिए कैसे उपयोगी है। तो देखिए बच्चों ये इनके लिए मतलब वो अपने जो इनिमी होती हैं, शत्रु होती हैं, उनसे आसानी से क्या कर सकते हैं, अपने आप को प्रोटेक्ट मतलब सुरक्षित रख सकते हैं। Our body is a home of many creatures. देखिए our body that means हमारा शरीर, मेनी क्रीचर्स मतलब कई जंतु, जो हमारा शरीर होता है कई जंतुओं का क्या होता है, घर होता है। कैसे, चलिए देखते हैं। List the different ways to kill lice. Lice means होता है बच्चों जूं, जूं सभी के, अम, जो जो होता है कहाँ, सिर में, है ना, बालों में पाया जाता है। तो यहाँ बोला जा रहा है कि इसको मारने के क्या-क्या तरीके हैं। तो देखिए बच्चों इसको, अ, किल्स मतलब मारने के लिए डिफरेंट टाइप के कम्स होते हैं, मतलब कंघी होती हैं, उनका यूज़ करते हैं, शैम्पू का यूज़ करते हैं, और भी डिफरेंट टाइप्स के, अ, तरीके होती हैं, अ, उसको मारने के लिए, ठीक है। You must, you must have seen dandruff on your scalp. Scalp इस मतलब होता है जो, अ, स-, खोपड़ी, है ना, एंड डैंड्रफ मीन्स होता है रूसी। तो आप लोगों ने देखा होगा, अ, आपके सिर के बाल, है ना, स्कैल्प मीन्स खोपड़ी या सिर के बाल, ठीक है। तो जो सिर के बाल होती हैं उसमें क्या होता है बच्चों, डैंड्रफ होता है, मतलब रूसी होता है। आप लोगों ने देखा भी होगा, while combing your hair you, uh, must have seen white strands falling off. देखिए जब आप लोग कंघी करते हैं तो जो आपके, अम, हेयर होती हैं, बाल, बाल होती हैं, उसमें वाइट स्ट्रेट्स फॉलिंग मतलब सफ़ेद, अ, स-, अ, वाइट स्ट्रेट्स, सफ़ेद सफ़ेद चूर चूर के, अ, चूर चूर पूरे टुकड़े टुकड़े एकदम छोटे छोटे, है ना, अ, वाइट वाइट क्या करते हैं आपके बालों से झड़ने लगते हैं। This is dandruff. यही क्या है बच्चों, डैंड्रफ है, मतलब रूसी है। Uh, because of dandruff, the upper surface of the skin of our sca-, um, scalp Dries off and start falling. तो दो जो तो ये डेंड्रफ जो होता है बच्चों, अपर सरफेस मतलब skin, इस skin of our scalp, हमारा जो स्कैल्प होता है, खोपड़ी होता है ना, सिर जो होता है, उसकी त्वचा की ऊपरी सतह पर यह सूख जाता है, सूख जाता है। उसके बाद फिर क्या करते हैं, जब हम इसको कंघी करते हैं तो यह डैंड्रफ के रूप में झड़ने लगता है, ठीक है। How is dandruff harmful to our hair, find from your elders at home. देखिए जो डैंड्रफ होता है हमारे लिए कैसे नुकसानदायक है, अपने बड़ों से पता करिए। तो देखिए बच्चों, जो डैंड्रफ जो होती हैं, डैंड्रफ होने के कारण क्या होता है, हमारे बाल रफ भी हो जाते हैं, प्लस फॉलिंग मतलब गिर झड़ने भी लगते हैं, ठीक है। Here are other micro organism that live on our skin. देखिए जो हमारा बॉडी होता है, त्वचा होता है, उसमें और भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म मतलब सूक्ष्म जीव पाए जाते हैं। They can not be seen, जिसको हम क्या कर सकते हैं, नहीं देख सकते, ठीक है। They can not be seen with our naked snake, मतलब हम अपनी इसको नग्न आँखों से नहीं देख सकते हैं। They are find in our nails and the tiny pores of our hairs. देखिए आवर नेल्स मतलब नाखून, tiny pores of our hairs, ये हमारे नाखूनों में होते हैं। हमारे जो हेयर्स होते हैं, बाल होते हैं, उनमें टीनी पोर्स सूक्ष्म छिद्र पाए जाते हैं, उनमें होते हैं, ले बट इनको हम क्या कर सकते हैं, नहीं देख सकते हैं। What do you do to keep your skin and body clean. अपने शरीर को क्लीन मतलब साफ रखने के लिए आप क्या क्या करते हैं, ठीक है, उसको आपको यहाँ क्या करना है, मेंशन करना है। तो ये था बच्चों हमारा चैप्टर, हमारा lesson the skin complete हुआ। आशा करती हूँ हमने जितना पढ़ा बच्चों आप लोगों को समझ में आया होगा। आप लोगों का एस डब्ल्यू की आप लोगों को भी इस चैप्टर को एक एक स्पेलिंग करके रीड करना है, जहाँ तक हो सके मीनिंग निकालने की कोशिश कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट डे हम अगले चैप्टर पे मिलते हैं। Thank you.